सो फ्रेंड्स, आज की इस छोटी सी वीडियो के अंदर हम लोग बात कर रहे हैं CONCAVE LENS से किस तरीके से IMAGE FORMATION होता है, उससे हम लोग देखेंगे। वेल, इसके कुछ ज़्यादा केसेस नहीं हैं क्योंकि CONCAVE LENS का जो यूज़ है वो दूर की चीज़ों को देखने के लिए होता है। इसके मेनली दो केसेस हैं जो हम लोग देखेंगे, जिसमें ऑब्जेक्ट अलग-अलग पोजीशन पे होगा और उसकी इमेज बनते हुए हम लोग देखेंगे, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि एक CONCAVE LENS बनाएंगे जो कि कुछ इस तरीके से होता है, जिसके अंदर आप लोग देख सकते हो कि एक प्रिंसिपल एक्सिस है, ऑप्टिकल सेंटर आपको ओ नज़र आ रहा है, दो फोकस पॉइंट्स आपको नज़र आ रहे हैं और दो टू एफ भी आपको नज़र आ रहे हैं। पहले भी बता चुका हूँ कि लेंसेज के अंदर सी की जगह आप लोग यूज़ करते हो टू एफ का, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे कि पहले केस के अंदर ये मान के चलेंगे कि जो आपका ऑब्जेक्ट है वो हमेशा की तरह इनफाइनाइट पोजीशन के ऊपर है, यानी कि बहुत दूर कहीं पड़ा हुआ है। और इनफाइनाइट ऑब्जेक्ट से निकलने वाली जो लाइट रेज होती हैं, हम सबको पता है कि वो कैसी आती हैं, वो इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चलती हुई आती हैं। तो इसका मतलब उस ऑब्जेक्ट में से लाइट रे आएंगी जो कि पैरेलल चलती हुई आएंगी और आकर के इस CONCAVE LENS के इंटरफेस से टकराएंगी। अब इंटरफेस के बाद क्या होगा, रिफ्रैक्शन ही होगा, मतलब टकराने के बाद। तो क्या होगा कि इस बार चूंकि ये पैरेलल आई हैं तो इनको फोकस पॉइंट से गुजरना चाहिए, तो ये कुछ ऐसी डायरेक्शन के अंदर रिफ्रैक्ट होंगी जिसको आप लोग अगर पीछे की तरफ इमेजिनरी बढ़ाओगे तो आपको फोकस पॉइंट पे इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा। इसका मतलब ये रिफ्रैक्ट होके गई तो इन डायरेक्शंस के अंदर है, लेकिन चूंकि हमारी आंख यहाँ होगी तो आंख जो ऑब्जर्व करती है वो बैक ट्रैक करती है हमेशा की तरह, तो वो इन लाइट रेज को बैक ट्रैक करेगी और उन्हें जो फोकस पॉइंट मिलेगा, जो मतलब इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा, वो इस फोकस पॉइंट पे मिलेगा। तो इमेज जो इनको मिलेगी वो इस फोकस पॉइंट पे बनती हुई नजर आएगी। तो अब ये इमेज कैसी होगी, इसकी क्या करेक्टरिस्टिक्स होंगी, तो देखिए इमेज की लोकेशन क्या होगी, आपके फोकस पॉइंट पे होगी, ये बात हमें मालूम है। इमेज कैसी होगी, वर्चुअल होगी कि रियल होगी? चूंकि जो रियल लाइट रेज हैं वो रिफ्रैक्ट होके कुछ इस डायरेक्शंस में निकल गई हैं, तो ये जो इमेजिनरी लाइट रेज से बन रही हैं तो ये इमेज कैसी होगी, वर्चुअली होगी, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। इस इमेज का ओरिएंटेशन कैसा होगा, सीधी है कि उल्टी है? हालांकि है तो पॉइंट साइज, लेकिन उल्टी भी कहा जा सकता है इसको, तो इसका ओरिएंटेशन पॉइंट साइज लिख सकते हो या फिर इन्वर्टेड भी लिख सकते हो आप लोग, ठीक है। ओरिएंटेशन इन्वर्टेड है। इसका साइज कैसा है, पॉइंट साइज है, तो इसका मतलब इनफाइनाइट दूरी पे कोई भी इमेज अगर आप लोग रख दो और फिर CONCAVE LENS से उसको देखने की कोशिश करो तो वो आपको पॉइंट जितनी दिखेगी। भाई कितना भी दूर ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ हो, बहुत दूर पड़ा हुआ हो इनफाइनाइट दूरी पे, तो हमें बिल्कुल छोटा ही नज़र आता है ना। जितना दूर आप देखोगे चीज़ें छोटी-छोटी नज़र आती हैं।
ठीक है, तो इसका मतलब पॉइंट साइज की इमेज बनेगी। तो ये पहला केस है, नॉर्मल केस है, ये चीज़ हमें पहले वाले लेंस में भी देखने को मिली थी। दूसरा जो केस होगा वो बहुत खास है। इसमें आप लोग क्या करोगे कि जो ऑब्जेक्ट है उसको प्रिंसिपल एक्सिस पे रखोगे। अब वो ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस पे कहाँ रखा होगा, कहीं भी रख दो, यानी कि आप लोग इसको चाहे तो टू एफ से दूर रखो या टू एफ पर रखो या टू एफ से आगे रखो, राइट। इस फोकस पॉइंट तक कहीं पे भी रख दो आप लोग ऑब्जेक्ट को, फोकस पॉइंट के आगे भी थोड़ा रख सकते हो, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ कि फोकस पॉइंट के पास एक ऑब्जेक्ट रखता हूँ टू एफ पर, रख दिया। इस ऑब्जेक्ट को मैंने नाम दिया ए बी, बड़ा सा ऑब्जेक्ट है। इस ए में से पहली लाइट रे जो निकलेगी वो कैसी निकलेगी, वो इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी, और पैरेलल जाएगी तो जाकर के जब ये इंटरफेस से टकराएगी तो ये रिफ्रैक्ट होगी। ये उस डायरेक्शन में रिफ्रैक्ट होगी जिससे आप लोग बढ़ाओगे तो वो बढ़ा बढ़ते बढ़ते वो कहाँ जाएगा, फोकस पॉइंट तक जाएगा। यानी कि इमेजिनरी जब आप लोग इसको बढ़ाओगे तो फोकस पॉइंट पे जाके इंटरसेक्ट हो जाएगा। ये पहली लाइट रे है, पहला रूल है, पैरेलल आने वाली लाइट रे फोकस पॉइंट से गुजरती है। दूसरी जो लाइट रे ए में से निकलेगी वो कहाँ से जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर से। हम लोग हम लोगों को पता है रूल्स यही होते हैं। तो ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली लाइट बगैर किसी डेविएशन के आगे बढ़ जाएगी। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस इमेजिनरी लाइट रे का और इस रियल लाइट रे का एक इंटरसेक्शन पॉइंट मिला, और इस इंटरसेक्शन पॉइंट पर ही आपकी आंख को इमेज दिखेगी ए की, जो कि होगी ए डैश। समझ रहे हैं आप लोग मैंने क्या किया है? पहली लाइट रे पैरेलल गई तो वो फोकस से गुजरी, मतलब इन जो आपकी इमेजिनरी है वो फोकस से गुजारी है। दूसरी वाली ऑप्टिकल सेंटर से गुजरी है। दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट बना है जहां पे हमारी आंख को एक ही इमेज ए डैश नजर आएगी। अब बी की इमेज का क्या होगा? बी में से जो लाइट रे निकलेगी वो भी ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी, तो इसका मतलब बी की इमेज आपको इस प्रिंसिपल एक्सिस पे मिलेगी। तो आप लोग परपेंडिकुलरली देखोगे तो बी की इमेज आपको बी डैश यहाँ मिलेगी। तो इस ए बी ऑब्जेक्ट की जो इमेज की जो मिली है हमें वो कहाँ मिली है? ए डैश बी डैश मिली है। कोई दिक्कत नहीं है। अब इस इमेज को आप लोग नोट करने की कोशिश कीजिए, इसकी करेक्टरिस्टिक क्या है। देखिए इस इमेज की लोकेशन क्या है, फोकस पॉइंट और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में बन रही है। समझ में आता है? ये इमेज कैसी बन रही है, वर्चुअल बन रही है कि रियल बन रही है, इसको ध्यान से देखिए, क्योंकि इसके अंदर एक लाइट रे जो है वो आपकी रियल है, एक आपकी इमेजिनरी है। तो ये इमेज कैसी बनेगी? देखिए इमेज को देखने के लिए कम से कम दो लाइट रेज की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पे एक लाइट रे तो रियल है, लेकिन बगैर इमेजिनरी लाइट के आप लोग देख नहीं पाओगे इस इमेज को, आपकी आंख देख नहीं पाएगी। तो इसलिए यहाँ पर इस इमेजिनरी लाइट रे का बड़ा रोल है। तो ये जो इमेज आपको दिखेगी ये वर्चुअल होगी, इस बात को आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये इमेज हो गई वर्चुअल। ओरिएंटेशन, सीधी है, पोर्ट्रेट है, साफ-साफ नजर आ रही है, ठीक है, उल्टी तो नहीं बनी है, सीधी बनी है। अच्छा, इमेज का जो साइज है वो कैसा है, डिमिनिश्ड हो गया है, छोटा हो गया है, करेक्ट, ठीक है। अब देखिए इसका मतलब क्या हुआ कि ऑब्जेक्ट कहीं यहाँ पर पड़ा हुआ था ए बी, उसकी इमेज जो है लेंस से कुछ यहाँ नजर आई है हमें। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप ऑब्जेक्ट को कहीं पे भी रख दो इस प्रिंसिपल एक्सिस पे, कितना ही दूर रख दो, उसकी इमेज आपको यहीं कहीं पे पास में ही नजर आएगी, लेंस के पास ही नजर आएगी। तो इससे आपको क्या समझ में आया? इससे आपको ये समझ में आया कि जो CONCAVE LENS होता है वो एक्चुअली दूर की चीज़ों को देखने में काम आता है। यानी कि कोई चीज़ बहुत दूर पड़ी है तो उसकी इमेज CONCAVE LENS अब पास में ला करके बनाता है और छोटी बनाता है, जिससे कि हम उसे देख सकें। यानी कि जिन लोगों को दूर का देखने में तकलीफ होती है वो लोग इजीली इस CONCAVE LENS का यूज़ करते हैं अपने ग्लासेस के अंदर, अपने चश्मों के अंदर, जिससे कि वो आसानी से दूर की चीज़ों को देख सकें और छोटा देखते हैं साइज में वो, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग बता सकते हो कि जब भी ऑब्जेक्ट प्रिंसिपल एक्सिस पे कहीं पे भी बना हुआ हो तो उसी के थोड़ा सा आगे, मतलब फोकस पॉइंट के आगे एक इमेज बनती है CONCAVE LENS से। तो ये हो जाती हैं कुछ करेक्टरिस्टिक्स इस इमेज की। आई होप आपको समझ में आई होंगी। आप लोग ट्राई करके देख सकते हो, ऑब्जेक्ट को भले ही टू एफ के आगे ले जा सकते हो, टू एफ के पीछे ले जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको इमेज यहीं कहीं मिलेगी। तो ये हो जाता है आपका CONCAVE LENS से इमेज फॉर्मेशन। छोटी सी वीडियो है, छोटा सा टॉपिक है, दो ही केस है, इसको आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। और इसके बाद भी इसके अंदर आपको कोई क्वेरी आ रही है, कोई दिक्कत आती है, कोई सवाल आता है, या फिर हमसे कोई गलती हो जाती है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन के ज़रिए बता सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.